हेलो दोस्तों वेलकम टू दे चैनल जैसे आपको पता है कि हम mechanical properties of fluids के बारे में discussion कर रहे हैं और हमने बहुत सारा mechanical properties of fluids इसके पहले क्या कर लिया है डिसकस कर लिया है आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके सामने दो type के liquid लेके और इनकी fluid लेके समझ लिजे liquid ने कहेंगे हम fluids भी कहेंगे क्योंकि हम gases को भी fluids के अंदर consider करते हैं तो fluids लिया है और इनकी मैं एक और property इसकस करने वाला हूँ that property it is called as viscosity viscosity क्या है viscosity क्या नहीं है तो इसके बारे में बहुत सारी चीज़े हैं जो हमें समझनी चाहिए और viscosity एक ऐसी property है जो हम discuss करने के लिए एक flow के tendency का क्या करेंगे इस्तमाल करेंगे और relative motion का भी क्या करेंगे इस्तमाल करेंगे तो दोस्तों ये lecture बहुत important है इसको देखना और आज term newton's law of viscosity को भी complete कर लेंगे और इसी बीच में एक जो term मैंने यहाँ पर नहीं लिखी है क्योंकि वो term newton's law of viscosity में consider होती है that is called as velocity gradient उस term को कहा जाता है velocity gradient और वो term ज्यादा important रहेगी तो इन सब चीजों का हमें इस पूरे lecture में क्या करना है पढ़ाई करना है हम इन दो liquids का मैंने यहाँ पे honey लिया है आपको पता होगा सहद honey मैंने यहाँ पे लिया है और यह मेरा normal water है तो इन दो liquids के साहियाता से हम क्या करें और सबसे पहले viscosity के बारे में डिसकस करते हैं तो अब सबको मैं कहूंगा good morning, good afternoon, good evening और पहले पढ़ाई के बारे में डिसकस कर लिया अब आप बताए कैसे हैं आप लोग तो आगे बढ़ेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं जो पूराने सारे वीडियोज है उन सबकी link में दिस्क्रिप्शन में दे दी है तो हमारा चैनल एक बार सिधान से देखिए वहाँ पर जोइन का option होगा तो उसे जोइन करने का भी प्रयास कीजिए तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों देखिए अब मैं क्या करता हूँ पूरी term आपको शांती से explain करता हूँ छोटी term है लेकिन आप समझने की कोशिश कीजिए क्या है यहाँ पर मैं honey पकड़ रहा हूँ और honey को देखिए ये नीचे नीचे जब आ रहा है हम नीचे तो नहीं डालने के कोशिश करेंगे लेकिन समझ लीचे यहाँ से यहाँ तक जा रहा है तो इसका motion कैसा है slow motion है है इसका slow motion और पानी को देखने कोशिश कीज़े पानी जब भी मैं हिलाता हूँ इसका motion कैसा है rapid motion है इसका honey का जो motion है वो बहुत ही slow motion है बहुत ही slowly move करता है ऐसे fluids क्यों behave करते हैं कि motion किसी की motion fast है किसी की motion slow है ऐसा क्यों है ये हैं due to these layers between these particular liquid अब देखे surface से ये सब layers बन गए liquid के अब इन layers में क्या हो गया है इन layers को दो layers अगर एक दूसरे के साथ friction प्रोडूस कर रहा है तो there exists a force of friction और वो force of friction क्या होता है यानि viscosity liquids में का friction है बेटा आप ये समझ लीजिए viscosity ये liquids में का क्या कह सकते इसे friction कह सकते इसे friction कह सकते इसे friction in liquids यानि दो layers एक दूसरे के साथ friction करेंगे और इस direction में एक drag drag का मतलब होता है pulling force drag का मतलब क्या होता है pulling force खीचना पीछे खीचना अब क्या होता है जब water surface है water के 3-4 अमारे पास layer है तो water में ये dragging force कम produce होता है इसलिए उसकी fluidity, fluidity कैसी है ज्यादा है और viscosity कैसी है कम है लेकिन honey के time पे अगर हम सहद के बारे में बात करेंगे honey के बारे में बात करेंगे तो honey में क्या हो रहा था कि दो जो layers है different layers of liquid इनमें एक relative motion perform होती है और इस relative motion के वज़े से एक force produce होता है जो force कौन सा force है dragging force है और वो उस पूरे honey को कैसा किछता है पीछे किछता है और ये पीछे किछने की जो property है ये जो property है जिससे ये force arise होता है that property it is called as viscosity समझ मैं आ रहा है आपको कि ये जो जब आगे move करने की कोशिश कर रहा है तब relative motions between that layers of fluids ये इसे कहां किछ रहे है पीछे किछ रहे है तो इन पीछे किछने वाले force को हम कह सकते है कोईशा force है dragging force है और the dragging force experienced by the relative motion between different layers it is called as viscous force और also referred as viscous drag drag का dictionary meaning ही होता है पीछे किछना drag एने क्या करना पीछे किछना जैसे friction काम करता है in solids friction क्या काम करता है देखे friction इस relative motion अगर सामने है तो friction कहां काम करेगा opposition में काम करेगा तो liquids में friction नहीं हो सकता क्योंकि liquid में इतना contact और इतना firm हमारे पास surface नहीं होता है तो friction जो काम solids में करता है वही काम viscosity नाम की property कहां पे करती है liquids में करती है यानि जो आपके दिबाग में friction is against the motion तो viscosity भी बेटा कैसी है against the motion the quantity of viscosity is also against the motion the property of fluid by virtue of which the relative motion between different layers of fluid experience a dragging force यह definition टेक्सबुक के हिसाब से लिखी है इसलिए थोड़ सी twisted definition लिखी हुई मिलती है कि ऐसी property है viscosity जिसके वजे से क्या होता है relative motion between different layers of fluid experience a dragging force इन layers को कौनसा force experience होता है dragging force experience होता है जो पीछे की तरफ इसे खीचता है और पीछे की तरफ अगर यह खीचेगा तो उस force को कहा कौनसा force जाएगा viscous drag कहेंगे जैसे honey इसमें fluidity देखे मैं अब भी गिरा के ही दिखाता हूँ एक minute में हाथ के उपर मैं गिरा के दिखाऊँगा देखे नीचे जा रहा है तो इसकी fluidity कैसी है कम है देखे हमारे हाथ से एक बार मैं फिर से गिराऊँगा नीचे देखे इसका flow कैसा है कम है क्यूं क्यूंकि इसके हर intermolecular structure में क्या एक्ट हो रहा है viscous drag एक्ट हो रहा है तो motion अगर downward direction को है तो उसे कहाँ पर viscosity उसे कहा कीच रही है पीछे कीच रही है उस force को क्या कहा गया विसकस ड्रैग कहा गया अब यह बचा खुजा मैं खा लेता हूँ तो honey में viscosity कैसी निकली हमारी ज्याला निकली वैसे ही पानी में देखे पानी में जब मैं नीचे करता हूँ तो पानी में देखे उदर चला गया वैसा नहीं है, वोटर में viscosity काशी रही है बहुत ही कम- viscosity मिलती है इसमें विसकस ड्रैग कैसा है ज्यादा है इसमें विसकस ड्रैग कैसा है कम है तो विसकस फीन कोन है ज्यादा, honey is more viscous than water यहने honey में friction कैसा है ज्यादा है तो हम और क्या क्या लिख सकते हैं इसके बारे में वो भी देखिए तो हम क्या लिख सकते हैं viscosity की definition में आप देखिए हम आकरे में यह सब complete कर लेंगा अब viscosity के बाद में हम velocity gradient नाम का एक topic देखेंगे जो Newton's law of viscosity में हमें काम में आएगा तो देखे हम क्या लिख सकते हैं आपने honey और water इन डोनों के बारे में अब देख लिये हैं कि honey कैसा है ज्यादा viscous है क्योंकि honey में viscosity की property कैसी है ज्यादा है तो क्या लिखेंगे हम अब property of fluid by virtue of which the relative motion between different layers of fluids experience a dragging force जिसके वाज़े से dragging force create होता है and such property it is called as viscosity the dragging force experienced by the relative motion between different layers it is called as viscous force viscous drag और इसे हम ये भी कह सकते हैं it is opposite to motion ये कैसा है opposite to motion है और इन liquids viscous drag अब क्यों क्यों तैयर होता है viscous drag तो viscous drag तैयर होता है it is mainly due to short range molecular cohesive forces अब सीधी सीधी बात है बैटा कि cohesion force यहाँ पे कैसा cohesive force पता है between same molecules अब इस पूरे surface में honey में cohesive force कैसा है ज्यादा है अब cohesive force अगर इसमें ज्यादा है सीधे सीधे cohesive force अगर इसमें ज्यादा है तो हमारे पास viscous force भी कैसा रहेगा ज्यादा ही रहेगा water में honey से cohesive force कैसा है कम है तो इसकी viscosity कैसी है कम है इसलिए हम क्या गए सकते है honey is more viscous than water अब gases में यह क्यों तयार होता है क्यों gases में तो viscous force बहुत ही कम रहेगा viscous force का वहाँ पे quantity term ही नहीं है तो gases में क्या हो जाएगा इन gases it is due to collisions of gas particles इस collisions एक quantity create करते है that is viscosity बट gases की viscosity बहुत ही कम होती है इसलिए उसे पढ़ा नहीं ज्यादा समझ महारा आपको तो viscosity के बारे में हम क्या क्या कह सकते है viscosity के property यह friction ही है friction है in terms of fluids viscous force act होता है viscous drag act होता है यानि quantity को अगर सामने जाना है fluid को सामने जाना है तो viscous force उसको कहां पे लेके आएगा पीछे लेके आने की कोशिश करेगा इसके वज़े से उसकी fluidity क्या हो जाएगी कम हो जाएगी flow होने की property क्या हो जाएगी कम हो जाएगी और such term it is called as viscous force और also referred as viscous drag and viscous drag is opposite to the motion in liquids viscous drag is mainly due to short range molecular cohesive forces and in gases it is due to collisions of gas particles अब ये कैसे तैयार होते हैं तो इसके लिए एक term है velocity gradient हम उसकी तरफ जाते हैं कि velocity gradient actually है क्या और ये term अगर आपको समझ में आ गई तो उसका अगला पार जो है हमारे पास जिसे हम explain करते हैं in terms of newton's law of viscosity वो भी आपको easily term में समझ में आ जाएगा velocity gradient एक simple definition है तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों तो चलिए आगे बढ़ते हैं viscosity को लिख लीजिए देखिए term define कर रहा है that is called as velocity gradient ये important term इसलिए एक्जाम भी separate नहीं आएगी कभी question करने को लेकिन ये हमें Newton's law of viscosity के बारे में बात करने के लिए बहुत important है इसके लिए मैंने इसको separate ही एक बार बताने कोशिश की है ये ulti definition meter अब तक हम क्या करते थे displacement numerator मे रहता था time denominator में रहता था velocity का answer निकालते थे ऐसा नहीं है इसको हम कैसे calculate कर रहे है वो देखिए definition जाने लिए ये हमारा stationary layer है इसके उपर ये blue color के हमारे different layers of liquid है अब physics क्या कह रहा है कि stationary layer से हम हर एक distance का distance हर एक layer का distance calculate करेंगे और उसे कहेंगे x कभी x plus dx इसका distance अगर x हो गया तो x हो गया तो । x हो गया तो ये क्या हो गया x plus dx आ गया x plus 12 of dx आ गया x plus dx plus dx आ ये उपर तक आ गया ये हो गया distance from the stationary layer stationary नहीं क्या है पानी के और fluid के सबसे नीचे वाला इस्सा वो कौन सा लेयर हो गया हमारा stationary layer हो गया वहां से हमने distance calculate कर लिया और हम अब कहते है कि उसका जो velocity है fluid का वो with respect to distance change होता है कि उपर ज्यादा velocity रहेगा उससे कम नीचे रहेगा उससे नीचे कम रहेगा उससे कम नीचे रहेगा और सबसे बेस में velocity कैसा रहेगा सबसे कम र रिस्पेक्ट टू डिस्टंस चेंज हो रहा है कैसे चेंज हो रहा है विट्रिस्पेक्ट टू डिस्टंस तो उसे कहा गया velocity gradient it is called as rate of change of velocity यह विलोसिटी ग्राइट अगर मैं लिखूंगा velocity gradient का formula it is rate of change of velocity that is dv rate of change of velocity dv with respect to distance measured from stationary layer that is dx dv upon dx अब यह टर्म होगे हमारे कौन सी velocity gradient यह उल्टी टर्म है हम ऐसा use नहीं करते है बट हमें formula में use करना पड़ेगा क्यूं क्यूंकि layers के हिसाब से velocity क्या हो रही है change हो रही है आ रहा है जमजबे तो layers के हिसाब से अगर velocity change होगी तो हमें तो उसके बारे में discuss करना ही बड़ेगा यानि सबसे base पे जब x displacement है तो velocity समझ लीजिए होगी v minus dv यह छोड़ दिया होगे जब displacement आ गया x plus dx तो velocity होगी v जब displacement x plus dx plus dx आ गया तो velocity क्या बनगी v plus dv यह निए velocity gradually क्या हो रही है increase हो रही है जब displacement भी क्या हो रहा है increase हो रहा है तो directly proportional भी कह सकते हैं या हम यह कह सकते हैं that rate of change of velocity with respect to distance measured from stationary layer it is called as velocity gradient और इस stationary layer से हम क्या कर रहा है distance calculate कर रहा है that is called as velocity gradient और velocity gradient की एक ही term आपको याद रखनी है इसका ना formula पुछा जाएगा नो कुछ हमें बस यह करना है velocity gradient it is termed as dv upon dx याद रहेगा तो हमें क्या करना है Newton's law of viscosity में इसका काम गिरेगा और हम कल जो हमने define किया था eta that is coefficient of viscosity उसके लिए अगे बढ़ते हैं और easily छोटा सा एक question पढ़के हमारा lecture क्या करेंगे खतम करेंगे तो सबको velocity gradient समझ में आ गया है तो चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बारे में तो अब क्या है Newton's law of viscosity हमारे पास क्या क्या terms पता हो गई है कि viscous force है opposing force to the motion उसे viscous drag भी कहा जाता है उसके बाद में हमने velocity gradient भी पढ़ लिया क्या dv upon dx अब उसने क्या क्या था Newton ने about the viscosity उसने कहा था for a streamlined flow the viscous force acting on any layer is directly proportional to दो चीज़े से directly proportional रहता है एक है area of layer और दूसरा है velocity gradient यानि क्या proportion है हमारा viscous force यानि viscous drag अगर हम यह कह लें f is directly proportional to a and f is directly proportional to dv by dx तो f कौन सा force हो गया हमारा viscous force हो गया viscous drag कह सकते हैं हम इसे क्या कहे लिया है viscous drag अगर इन दोनों को combine करके हमने लिख लिया तो क्या लिखेंगे f is proportional to area multiplied by क्या हो गया है dv by dx आगे समझ में अब proportional जगा sign क्या करना है निकालना है तो क्या इंटिडूइस करेंगे एक constant इंटिडूइस करेंगे of viscosity यह हमारा क्या है coefficient of viscosity और यह किस पर dependent है coefficient of viscosity कहां पर dependent है it is depending on the nature of fluid क्योंकि force कितना एक्ट हो रहा है यहां पर क्या हो जाएगा calculate हो जाएगा और एक का तो फॉर्मूला भी निकाल सकते है आप N भी कहाई सकते है इसे क्योंकि वह constant term है हम इसका formula भी निकाल सकते है क्या फॉर्मूला बन जाएगा f इदर ही रहेगा f मल्टि लाटता है क्या dx अपन dv हो गया upon यहां पे क्या आ गया area area denominator में क्या है dx अपन क्या हो गया dv आ गया तो आपको homework इसका है बस यहां से आपको क्या निकालना है unit निकालना है, यूनिट में निकाल के देता हूं, अब देखें, क्या होता है, फोर्स के उनिट के आ गया है, न्यूटन, डी एक्स, यूनिट के आ गया है, मिटर पर सेकन, आ गया है, और एरिया का उनिट के आ गया हमारे पास एरिया, यानि मिटर स्क्वेर, मिटर मिटर क्या ह हुए यहाँ पर मिटर स्क्वेर यानि न्यूटन सेकंड पर मिटर स्क्वेर हम इसे सामने से लिखेंगे उपर यूनिट इसे नाम होता है decapoise, क्या नाम है इसका? decapoise नाम होता है, कि इसे हम कह सकते हैं newton सेकंड पर मिटर स्क्वेर किसका है, इसको एक बार define भी गर लते हैं, अगर velocity gradient का हमने formula यहां से बनाया होता तो क्या होता eta is equals to f upon area भी denominator में है dv upon dx भी कैसे आ गया है denominator में तो definition क्या होती थी coefficient of viscosity of viscosity is viscous force अगया ना viscous force per unit area per unit velocity gradient it is called as coefficient of viscosity आ गया समझ में coefficient of viscosity हमारे लिए क्या आया था कि coefficient of viscosity is f upon a dv upon dx that is viscous force per unit area per unit velocity gradient तो यह होगया हमारा newton's law of viscosity viscosity की पूरी टर्म ही हमने आज कदम करते हैं छोटी टर्म है लेकिन important term होती है जिसमें हमने डिफाइन किया जिसमें हमने डिफाइन किया विसको फोर्स क्या है और newton's आपका law भी सब्सक्राइब करते हैं तो इसे लिखिये मुझे भेजिए चैनल को लाइक किजिए शेर किजिए और पढ़ते रहिए क्योंकि पढ़ने से ही हम सब के problems क्या हो सकते हैं सौल हो सकते हैं तो पढ़ते रहें हम क्या करेंगे पढ़ाते रहेंगे थेंक यू